मैं Jyoti Bhati से तो स्वास्थ्य चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, पूजा के लिए इस्तेमाल होने वाला छोटा सा कपूर का टुकड़ा बालों के लिए वरदान से कम नहीं है। कपूर बालों से जुड़ी कई परेशानियों को ख़त्म कर इन्हें खूबसूरत बनाता है। कपूर में एंटीसेप्टिक, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी के साथ एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जो बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। आज मैं आपको बताऊंगी कैसे हम कपूर का यूज करके अपने बालों से जुड़ी सभी समस्याओं को दूर कर लंबे, घने और खूबसूरत बाल पा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इसके बारे में जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने मेरे सेहत और स्वास्थ्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन पर भी क्लिक करें मेरी हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आइए अब जानते हैं बालों से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए कपूर का यूज कैसे करना है। कपूर अपनी सूदिंग प्रॉपर्टी के कारण स्कैल्प की नसों को रिलैक्स कर ब्लड सर्कुलेशन बेहतर करता है। सर्कुलेशन के कारण बालों की ग्रोथ अच्छी होती है, जिससे बाल लंबे बनते हैं। इसके लिए हफ्ते में कम से कम दो बार बादाम या नारियल तेल गुनगुना करके इसमें कपूर मिलाकर सोने से पहले स्कैल्प पर लगा लें और सुबह बालों में शैम्पू कर लें। समय से पहले होने वाले सफ़ेद बालों की परेशानी कॉमन हो चुकी है। इससे बचने के लिए भी आप कपूर का इस्तेमाल कर सकते हैं। सोने से पहले हफ्ते में हर तीसरे दिन दो बड़े चम्मच नारियल तेल में फ्रेश गुड़हल का फूल डालकर उबाल लें और ठंडा होने पर कपूर को इसमें अच्छी तरह मिलाकर स्कैल्प पर लगा लें और सुबह शैम्पू कर लें। झड़ते बालों को रोकने में भी कपूर कमाल का काम करता है। बालों को मजबूती देकर उन्हें झड़ने से बचाता है। इसके लिए अंडे के पीले भाग को अच्छे से फेंट लें, फिर इसमें एक चम्मच कपूर पाउडर डालकर अच्छे से मिलाकर पेस्ट बना लें। इस तैयार पेस्ट को स्कैल्प और बालों पर लगाकर 15 मिनट के लिए छोड़ दें। 15 मिनट बाद शैम्पू से सिर को धो लें। इस उपाय को वीक में दो बार यूज कर सकते हैं। कपूर अपनी एंटीसेप्टिक और एंटी फंगल प्रॉपर्टी के कारण डैंड्रफ और जुओं को ख़त्म करता है। इसके लिए नहाने से 20 मिनट पहले कपूर को नारियल तेल या पानी में मिलाकर अच्छी तरह स्कैल्प पर मसाज करें और फिर सिर को धो लें। कुछ दिनों तक तो ऐसा हर दूसरे दिन करने से डैंड्रफ और जुएं जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। कपूर डैमेज बालों को रिपेयर कर ड्राइनेस को ख़त्म कर उन्हें सॉफ्ट बनाता है। इसके लिए दो चम्मच दही में एक चम्मच कपूर पाउडर मिलाकर स्कैल्प पर अच्छी तरह लगाकर दो मिनट मसाज करें और पंद्रह मिनट बाद धो लें। हफ्ते में दो बार ऐसा करने से बाल सॉफ्ट और स्मूथ बन जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये थे बालों से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए कपूर के कुछ आसान से प्रयोग। वीडियो बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ लाइक व शेयर करें। Thanks for watching my video.